Hello friends, I am CeeBee So, आज जिन सॉल्फ कोएंगे pattern Class 2 के questions Workbook questions So friends, इसमें मैं इसमें totally तो 30 questions है फ़र मैं कुछ selected questions ही कराऊंगे और इस chapter के कोई basics रही है इस chapter में हमेरे बस यही देखना होता है कि pattern में क्या हो रहा है और उसके बाद next क्या आड़ेगा So friends, do you like this video, share this video with your friends, subscribe to my channel Shibbi Zendu Studio and press the bell icon to get notifications of finding new videos. So let's start. First question 15 then 25 then 40 then 60 then 85 dash. Now we have to find that what is following this pattern and next what will come. So in this packing in the first place 10 add, 15 add, 20 add, 25 add, 25 add and what happens is that 55 add and then the number we have to find the number we have to find. आया, उसे add कर रहे हैं. अब लास्वे हमाँ 25 पर. अब 25 प्लस 5, 30 और 85 प्लस 30 विचस इकूल तू 115. So option A is the right, next question 230 then 225 then 215 then 210 then 200 then dash. इसमें वही हमें हमें फाइं करना है, पाटन पाइं करकर कि नेक्स्ट क्या आएगा. So अब इसमें क्या हो रहा है? पहले 5 अब यह deserves regret हैं पहले 5 अब यह सबस्टेक्च हो अब पहले 5 अब यह सबस्टेक्च हो और 10 अब यह थुश्या. होगा 5 और 200-5 which is equal to 195 so option A is the right option next question dash then 385 then 70 then 255 यही सेम है हमें पैटन करना है क्या और फाइं करना है कि यहां पर क्या आई रहा है अब अगर हम नहां देखें सबसे पहले यहां पर माइनस हुआ 15 फिर 15 माइनस हुआ फिर 15 माइनस हुआ तो आप इसे उल्टा भी चेक कर सकते है कि 225 है 255 है उसमें 15 आइड करा फिर इसमें 15 आइड करा फिर इसमें 15 आइड करा फिर इसमें 15 आइड करा तो आए हमारा 300 अब 300 में हम क्या आइड करेंगे किसमें से सबस्टा करेंगे 15 के आज़र 300 है अब अगर हम 300 प्लस 15 करेंगे तो इकोल तो 315 और 315 माइनस 15 300 100 so option c is the right option next question 100 then 110 then 120 then dash then 140 then 150 then dash then 170 then 180 अब इसमें क्या हो रहा है इसमें 1010 प्लस हो रहा है अब 1010 प्लस हो रहा है अब 20 प्लस 10 sorry 130 अब 130 प्लस 10 140 अब यहां 150 पर लास्ट आया हमारा 150 प्लस 10 160 अब हमें 160 में 10 अब 10 अब 10 करां 170 अब यह नहीं हमें सथी फाइंड करा है 130,160 so option a is the right option next question 50, minus, then 40, then 31, then 23, then dash, then 10, then 5. अब इसमें क्या हो रहा है? सबसे पहले यह माइनस हुआ 10. उसके बाद यह माइनस हुआ 9. उसके बाद यह माइनस हुआ 8. फिर यहां 7 माइनस होगा. फिर उसमें 6 माइनस होगा. तो 10 आजाएगा उसके बाद, माइनस होगा 5. अब 23. जब आया था, जब हमने माइनस 8 करा था 30 बनने से. अब 8 से पहले क्या है? 7 मतलब अब हम 23 मैंसे 7 को सिबस्ट्राक्ट करेंगे. So 23 माइनस 7 इस इकवर तो 16. So अब 23 माइनस 7, 16 ठीट है. उसके बाद 16 माइनस 6, 10. मतलब यह भी हमने सही करा है. So option D is the right option. और friends यह जो questions मैंने अभी करा है. यह number pattern है. यह number का है pattern. So friends यह साल है जो questions होंगे जो अभी मैं आपो करा हूँगी वो figure pattern में आते हैं. So next question. यहां पर हमें यह दे रखे हैं कुछ figures. अब अब हमें फाइन करना है बीच में यहां पर क्या आएगा. अब यहां पर हम यहां पर देखता है. अब यह end का हो रहा है यहां पर मतलब इस वाले figure पर यह end हो जाया है. उसके बाद इस वाले figure के पाद क्या आता है यह वाला figure मतलब इस यह जो blank है इसमें यह वाला figure आएगा. यह जो shaded part है यह quarter circle और यह quarter circle है यह anti clock wise चलता है clock चलती है ऐसे और यह चल रहा है ऐसे अब यह anti clock wise चल रहा है so अब यह last यहां पर आ रहा है अभी next इसका shaded part यहां पर होना चाहिए so option a is the right option next question यहां पर pattern दे रहा है last week आएगा यह find कर रहा है. इस pattern में यह है कि जो unshaded है वो shaded में बतल जाता है जब वो ढोनों join होते है और इसमें जो सबसे पहले देरख कर रहा होता है वो उपरु है उसके बाद रहा है वो नीचे जारा है अब यहां पर, यह तो shaded होना चाहिए और यह unshaded होना चाहिए उसके बाद यह उपर आएगा और फिर यह उसके नीच आएगा यह केस तब कहां पर हो रहा है? Option C पर, so option C is the right, option Next question, यहां पर हम एक पाटिन दे रखा है, फिर पाटिन है नेक्स्ट कहा आएगा तो यहां पर एक six figures का पाटिन है और फिर यह पापस repeat हो रहा है, फर्स वाला वो समेंथ की जगे आगया सेकेंड वाला एट्थ की जगे पर आगया अब 9, अब यह जग थोड़ वाला है, यह आएगा 9 की जगे पर, so option A is the right, option वैसे तो मैं 9 की जगे पर ब्लैंक दे रखा है, तो 9 की जगे पर यह आप जाएगा Next question, यह arrows दे रखे और फाटिन नेक्स्ट कहाएगा So friends, यह जो पार्टन है, इसमें जो एरोज हैं यह clockwise में मूव करते हैं, clock ऐसे मूव करती हैं और यह arrows भी ऐसे मूव कर रहे हैं So अब यहाँ पर यह down आगया, यह भी नीचे पर है, उसके बाद next की आएगा Clockwise में अगर हम Clockwise पार्टन में भी देखें तो next, इस साइड वाला ही arrow आएगा So option, D is the right option So friends, यह था मेरा पार्टन क्लास्टू का विडियो का विडियो So friends, इस चाप्टर के कोई basics नहीं है, क्योंकि इस चाप्टर में हमें पार्टन दिया जाता है फिर हमें फाइड करने उसके बीच में या उसके last में क्या आएगा So friends, इस पार्टन में 10 questions कर आए बागी questions आपको easily आजाएंगे और अगर आपको कोई question में doubt है So आपको मुझे comment करकर पूछ सकते हैं मैं बता दूँगी आपको की उस question में क्या करना है So friends, please like this video, share this video with a friend, subscribe my channel, shivisadu studio and press the bell icon to get notifications of my new videos Bye Bye